आप पूजा करने के तुरंत जिस पेड़ को आपने पूजा किया है, जिस धरती को आपने पूजा किया है, जिस उसे आपने ईश्वर माना, लेकिन आप पूजा समाप्त होते ही आप पेड़ के नीचे सुसु कर देते हैं।
जोहार दोस्तों, जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में आप सबको विश्राम जी के बारे में बताया था। आ, विश्राम जी खुद एक ईसाई हैं। इस बात को प्रूव करने के लिए सबसे पहले मैंने उनसे बात किया था। पहले उस कॉल रिकॉर्ड को सुनते हैं।
तो वही तो कोशिश कर रहे हैं कैसे किस टाइप के लोग हैं आप।
हम्म?
अच्छा, आप धर्म में क्या लिखते हैं?
नहीं, ऐसा नहीं होता यार। धर्म हम लोग ईसाई लिखते हैं, सच बात यही है।
आप ईसाई लिखते हैं।
हम्म।
तो आप अ, अभी ये मतलब कि वही तो बोल रहे हैं, जैसे कि एक बार भी आपने अपना वीडियो में ये नहीं बोला कि मेरी हंसदा ने गलत किया है, आप तो उनको सपोर्ट कर रहे हैं।
नहीं बताए थे यार, एक तो वीडियो में आपने नहीं देखा, शायद ध्यान नहीं दिया होगा।
तो दोस्तों जैसे कि आपने सुना, आ, ये विश्राम जी एक ईसाई धर्म से हैं। दोस्तों ये विश्राम जी अपने यूट्यूब चैनल पे आदिवासियों को लेकर, आदिवासियों का जो सरना धर्म है उनको लेकर बहुत सारे गलत गलत बात बोलते हैं, जो कि मैं आप सबको दिखाऊंगा अभी वीडियो में। उससे पहले पिछले वीडियो में आपने देखा कि बिरसा मुंडा को उन्होंने लुटेरा कहा।
ठीक है, ऐसे सीखते हैं।
और भगवान किसको मानते हैं?
हम लोग भगवान प्रकृति को मानते हैं। हम प्राकृतिक, हाँ, तो प्राकृतिक में जितने भी चीजें हैं, पहाड़ हो गया, नदी हो गया, ये पेड़ हो गया, सभी चीजों को हम लोग भगवान के रूप में देखते हैं।
प्रकृति क्या है चीज यार, थोड़ा उसके बारे में बताइए ना। हम्म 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 हम्म। अच्छा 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 हाँ।
क्योंकि अगर जल नहीं रहेगा तो हम लोग अ, जीवन संभव नहीं है। अगर पेड़ नहीं है तो हम लोग का जीवन संभव नहीं है।
ठीक है।
और एक मिनट आपको बोलने तो दीजिए पूरा।
हम्म हम्म।
ये सब चीज नहीं रहेगा तो हम लोग को ज- ज- जीवित हम लोग नहीं रह सकते हैं। और पूजा करने का जो एक होता है ना, लोगों का माइंड जो होता है, डरने के लिए पूजा नहीं करते हम लोग।
ठीक है। हम्म हम्म
एक रहता है कि अ, पूजा नहीं करोगे तो मर जाओगे या तुम्हारे साथ कुछ गलत करेगा, इसलिए हम लोग पूजा नहीं करते। पूजा उन लोगों का किया जाता है जो लोग अपनी जिंदगी में अ, मतलब कि कुछ किए हैं, मतलब कि जैसे बिरसा मुंडा का हम लोग पूजा करते हैं, भगवान मानते हैं।
हम्म हम्म हम्म
क्यों मानते हैं? क्योंकि बिरसा मुंडा हम लोगों के लिए कुछ किए हैं, उन, उन्होंने जिंदगी लोगों के लिए कुछ किए हैं अपने जिंदगी में।
हम्म।
उनका जो काम ए, बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, बोलने दीजिए।
एक बात बोले, बिरसा मुंडा का आप नाम।
उनका जो काम है वो महान है।
हम्म हम्म
वो इंसान अगर इंसान को निकाल दे और उसका काम को, तो काम को नोटिस करते हैं हम लोग।
हम्म।
वो काम है तब जाके ये भगवान है। वो काम उसने किया है तब जाके वो भगवान है, मतलब काम इम्पोर्टेंट है।
बिर- बिरसा मुंडा के सही इतिहास को जानते हैं आप?
क्या चीज?
बिरसा मुंडा का रियलिटी इतिहास को जानते हैं?
रियलिटी मतलब इतिहास है, इतिहास तो जानते हैं।
नहीं यार, ये बिरसा मुंडा में असल में ना वो लोग को लूट खांड जैसे काय तरह की कुकर्म कांड किया हुआ था, समझा?
कौन सा कोई भी मैंने विवादित बयान दे रहे हो, मतलब लूट कांड कैसे क्या है?
कुछ भी किया क्या? नहीं नहीं, वो सच है। नहीं तो पूछो ना, पूछो उलिहातू के गांव वालों से पूछो या फिर चलकत के गांव वालों से पूछो, वहाँ के बड़े पूर्वज लोगों से पूछो।
अच्छा, और एक बार बोलिए कि क्या क्या है।
ये चीज उसके बारे में इतिहास, क्योंकि बिरसा मुंडा का भगवान दर्जा इसीलिए प्रशासन ने दिया, सरकार की मुख्य धारा से आदिवासी लोग जुड़े, ठीक है, इसीलिए बिरसा मुंडा नहीं नहीं, बिरसा मुंडा को इसीलिए भगवान का, बिरसा मुंडा को इसीलिए भगवान का रूप धारण किया है।
उसने आप बोलिए ना बिरसा मुंडा के बारे में जो बोल रहे हैं कि आप उसे कौन सा लूट कांड किए हैं?
और ये चीज आज की तारीख में लोगों को मैंने बताने से नहीं बताया, ठीक है, ये चीज गलत चीज को छुपाए ताकि लोग आदिवासी जनजाति के लोग मुख्य धारा से जुड़े, अलग जगह से रह के ना जिए, ये चीज करके ऐसे लोगों को एक पुलिस प्रशासन या फिर सरकार की धारा से मुख्य धारा में जुड़ा गया है, ठीक है।
आप कैसे बोल सकते हैं कि वो, वो लूट कांड सब करते थे बिरसा मुंडा?
बिरसा मुंडा के इतिहास को आप सिर्फ लिखने से इतिहास को आप पढ़ते हैं, रियलिटी में इतिहास को देखोगे तब ना भाई।
तो दोस्तों जैसे कि आपने सुना, दोस्तों ये विश्राम जी अपने यूट्यूब चैनल पे आदिवासियों को लेकर, आदिवासियों का जो सरना धर्म है उनको लेकर बहुत सारे गलत गलत बात बोलते हैं, जो कि मैं आप सबको दिखाऊंगा अभी वीडियो में। उससे पहले पिछले वीडियो में आपने देखा कि बिरसा मुंडा को उन्होंने लुटेरा कहा। जब उन्होंने ऐसा बयान दिया तो हम लोगों ने उसको कॉल किया, बहुत सारे लोगों ने विश्राम जी को कॉल किया, उसने सारा कॉल को सुकुमार दाका में डाइवर्ट करके रखा है, यानी कि जितना भी कॉल विश्राम जी को किया जा रहा है सारा कॉल सुकुमार के पास जा रहा है, जो कि ये एक कानूनी अपराध है।
नमस्कार, जोहार। आप देख रहे हैं ubharta JHARKHAND, मैं हूं विश्राम। आज हम लोग बात करने वाले हैं आदिवासी धर्म और ईसाई धर्म में क्या खासियत है, ऐसे कौन सी खासियत होने की वजह से आदिवासी ईसाई धर्म में जाते हैं, इसके बारे में हम लोग अभी जानने की कोशिश करते हैं। ऐसे कौन सी खासियत होने की वजह से आदिवासी ईसाई धर्म में जाते हैं, इसके बारे में हम लोग अभी जानने की कोशिश करते हैं। जब देखते हैं आदिवासी धर्म में या फिर दूसरा धर्म में, आदिवासी धर्म में या फिर दूसरा धर्म में बच्चा फायदा हो जाता है। आपने सुना, बच्चा फायदा हो जाता है, उसको फायदा होने के बाद आदिवासी रीति रिवाज या फिर धर्म की रीति रिवाज के अनुसार उसको शुद्ध किया जाता है, उसको नया नामकरण दिया जाता है। और नामकरण में आदिवासी समुदाय या फिर दूसरा समुदाय में ऐसे त्योहार इस पद्धति को करने के लिए खस्सी या फिर ऐसे कई तरह की चीजें खाने की व्यवस्था करने की जरूरत होती है, खाने की व्यवस्था करने के लिए जरूरत होती है। जब देखते हैं आदिवासी गरीब परिवार दो वक्त की रोटी खाने तक नहीं है, ऐसा आदिवासी लोग हैं। और ऐसे स्थिति में आदिवासी के घर में, आदिवासी के परिवार में उस पद्धति को पार करने के लिए किसी भी तरह से चाहे जमीन बेचना पड़े या फिर किसी भी कुछ भी बेचना पड़े, लेकिन उस दिन के लिए खाने के लिए उसको जुगाड़ करना पड़ता है। बच्चे की जो विधि व्यवस्था को पार करने के लिए जहाँ कहा जाता है मुंडारी में चाटियारी कहा जाता है या फिर तुकुई लुतुर कहा जाता है। ये तुकुई लुतुर आदिवासी की पद्धति में पारंपरिक तरीके से और सर्वप्रथम माना गया है आदिवासी सभ्यता में। जब ईसाई धर्म में देखते हैं बच्चे पैदा होता है, पिछले वीडियो में हम लोग बात की है इसके बारे में कि गांव की आदमी औरत जो भी जाके शुद्ध प्रक्रिया पूरा की जाती है। जब ईसाई धर्म में देखते हैं, जब तुकुई लुतुर कहा जाता है आदिवासी में, जब वही स्थिति आदिवासी ईसाई धर्म में भी ये पद्धति है। और तुकुई लुतुर में क्या होता है, गांव के आस पड़ोस के लोगों मिल करके उस पद्धति के अनुसार, उस परंपरा के अनुसार उसको एक छोटी सी बैठक कहा जाए या फिर समारोह कहा जाए, एक दूसरे के मिलान के साथ समारोह के तौर पर रखा जाता है। और उसी समय नामकरण भी होता है। एक नामकरण चर्च में भी होता है या फिर घर में भी होता है। ये नामकरण चर्च में भी हो सकता है, अगर चर्च में करेगा तो पादरी करेगा या फिर गांव में भी आके, यानी कि आपके घर में भी आके पादरी को बुला के नामकरण, बच्चों की नामकरण कर सकता है। और नामकरण में हाँ, जरूरी नहीं है कि आप खसी मीट खिलाओ, चावल भात खिलाओ, ये जरूरी नहीं है। अगर पादरी को एक घूंट पानी भी अगर पिला दोगे ना, पादरी को खुश होके वापस चला जाएगा। इतनी बड़ी खासियत। लेकिन आदिवासी समाज में क्या होता है, जब तक आप किसी को मीट चावल भात नहीं खिलाते तब तक आपके समाज में उठने बैठने आपके समाज वाले नहीं आएंगे। लेकिन ईसाई धर्म ऐसा नहीं है। अगर उस समुदाय के लोगों को एक घूंट पानी भी अगर पिला दोगे ना तो खुशी खुशी वो लोग चला जाएगा। यानी कि आदिवासी जब ईसाई धर्म में जाते हैं तो ईसाई लोगों की थ्रू से आदिवासियों का क्या भलाई होगा। जहां आप देखोगे झारखंड की बात करोगे, अगर झारखंड अगर मिशनरी ईसाई लोग नहीं होता, आज हिंदू लोग, आज हमारे झारखंड आज हिंदू राष्ट्र किया होता। लेकिन आज जो जिस तरह से उलगुलान आप देख रहे हैं या फिर आज जो जिस तरह से आप अपनी समाज के लिए जब बात चल रही है, ये किसकी देन है? जब मिशनरी लोग आया तब से ही हमारे झारखंड के लोग आदिवासी लोगों पैंट पहनना सीखा, साड़ी पहनना सीखा, चालना सीखा, उठना सीखा, बैठना सीखा, सारा कुछ सीखा। आज जो जिस तरह से उलगुलान आप देख रहे हैं या फिर आज जो जिस तरह से आप अपनी समाज के लिए जब बात चल रही है, ये किसकी देन है? जब मिशनरी लोग आया तब से ही हमारे झारखंड के लोग आदिवासी लोगों पैंट पहनना सीखा, साड़ी पहनना सीखा, चालना सीखा, उठना सीखा, बैठना सीखा, सारा कुछ सीखा कि ईसाई धर्म में जाने से आदिवासियों का भला कैसे हो सकता है। अब इतनी बड़ी सबूत, इतनी बड़ी प्रमाण आपके साथ जीता जगता उदाहरण है, आप इसको कहाँ रख सकते हैं? इतनी कि आदिवासी प्रकृति पूजक है, मतलब प्रकृति पूजक, प्रकृति उसी को कहा गया है जो इस धरती पे मौजूद है। आपने सही सुना और सही सुन रहे हैं कि प्रकृति उसी को कहा जाता है इस धरती पे मौजूद है।
जो भी नदी नाला पेड़ पौधे जो भी प्रकृति संपदाएं हैं उसे प्रकृति कहा जाता है और आदिवासी को प्रकृति पूजक माना है। आपने कहा, मैंने माना है, प्रकृति पूजक है। लेकिन आपको मैं क्लियर कर देता हूं कि आदिवासी प्रकृति पूजक नहीं बल्कि प्रकृति में पूजा करने वाले समुदाय है। आपने सही सुना, प्रकृति पूजक नहीं है, प्रकृति को ईश्वर नहीं मानते हैं बल्कि प्रकृति में पूजा करते हैं, प्रकृति में पूजा करने वाले समुदाय हैं। लेकिन मैं उस आदिवासी से मैं जानना चाहता हूं कि जिस प्रकृति में आप पूजा करते हो, जिस प्रकृति में आप आराधना करते हो, जिस प्रकृति को आप खुदा मानते हो, जिस पेड़ को आप भगवान मानते हो, आप पूजा करने के बाद ही आप उस जगह पे दूसरा पेड़ जगह आप सुसु कर देते हैं। ये सच है कि आप पूजा समाप्त होने के बाद ही आप दूसरा जगह उसी पेड़ के नीचे आप सुसु कर देते हैं। ये कौन सा पूजक है भाई? आज हमें जानना होगा। आज आप पूजा करने के तुरंत जिस पेड़ को आपने पूजा किया, जिस धरती को आपने पूजा किया, जिस उसे आपने ईश्वर माना, लेकिन आप पूजा समाप्त होते ही आप पेड़ के नीचे सुसु कर देते हैं। आप पूजा करने के तुरंत जिस पेड़ को आपने पूजा किया, जिस धरती को आपने पूजा किया, जिस उसे आपने ईश्वर माना, लेकिन आप पूजा समाप्त होते ही आप पेड़ के नीचे सुसु कर देते हैं।
दोस्तों, जैसे कि आपने वीडियो में देखा, विश्राम जी कैसे आदिवासियों के बारे में, आदिवासी के धर्म सरना धर्म के बारे में गलत गलत बोल रहे हैं। दोस्तों, ये छोटा सा बात नहीं है, ये छोटा मैटर नहीं है, क्योंकि इस वीडियो की वजह से हमारे आने वाले जनरेशन को आदिवासियों के बारे या धर्म के बारे गलत सीख मिलेगा। दोस्तों, जब बाकी धर्म के लोग भी आदिवासियों के बारे में सर्च करेंगे तो उनको गलत सीख मिलेगा इस वीडियो की वजह से। इसलिए कोई छोटा-मोटा गुनाह नहीं है, ये बहुत बड़ा गुनाह है। दोस्तों, इसको माफ़ी नहीं मिलना चाहिए। इसलिए आप सभी से हाथ जोड़कर मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आपके क्षेत्र में जितने भी लोग हैं जो समाज के लिए आगे आते हैं, अगुवाई करते हैं, आप लोग इस वीडियो को उन तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। जितना हो सके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप शेयर कीजिए, ताकि इस विश्राम जी के ऊपर एफआईआर हो और इसको कानूनी कार्रवाई मिले। आप लोगों से फिर से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि विश्राम जी के ऊपर एफआईआर दर्ज हो।